सूपरस्टार सलमान खान की फिल्म दबंकरी की शूटिंग चल रही है और लगातार फिल्म को लेकर किसी ना किसी तरह की कॉंट्रोवर्सिस सामने आ रही है इस समय फिल्म की शूटिंग मांडू मध्य पिदेश में चल रही है और वहाँ A.S.I. ने फिल्म को नोटीस भी दे दिया था उनका कहना था कि बताने के बाद भी एतिहासिक धरोर को नुफसान पहुचाया जा रहा है अब फिल्म को लेकर एक ऐसा खुलासा सुनाक्षी सिना ने किया है जो आपको काफी ज्यादा चुका सकता है दरसल इस फिल्म में सलमान खान के साथ लीड रोल में सिर्फ सुनाक्षी सिना नहीं बलकि कोई और भी एक्ट्रेस नजर आएंगी जी हाँ इस बात का खुलासा सुनाक्षी सिना ने करते हुए राप से पर्दा उठाया है लेकिन उन्होंने उस सक्ष का नाम नहीं बताया और कहा कि आप अरबास खान से पूछें गौर करने वाली बात ये है कि अरबास खान फिल्म के प्रोडूसर है तो सुनाक्षी सिना ने कहा कि मैं इस बात का खुलासा नहीं करती पहली फिल्म से ही सुनाशी सिना ने रज्जो का धमाकेदार किर्दार निबाया है और ये किर्दार उनके दिल के इसलिए भी करीब है क्योंकि ये उनकी पहली फिल्म थी फिल्म को लेकर चर्चा है कि इसी साल के अंग तक रिलीस कर दी जाएगी अब दूसरी एक्ट्रिस के एलान के बाद फिल्म को लेकर उत्साब बढ़ गया है दबंग 3 में सल्मान खान फिर से दमदार एक्शन के साथ वापसी करेंगे दबंग 3 की कहानी इस बर काफी ज्यादा खास होने वाली है इस फिल्म में सल्मान खान का अलग अंदाज नसर आने वाला है सुनाक्षी सिना इस फिल्म में रज्जो बनकर पिर से धमाल करेंगी फिल्म के लिए उन्होंने एक और एक्ट्रस साथ खुलासा किया है फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म में सल्मान खान किसानों के लिए बिल्डरों से लड़ते नजर आने वाले है ये फिल्म एक सच्छी कहानी और पुलिस ओफिसर पर निर्बर है जो की अकेले भूम आफिया उसे भिड़ गया था अभिनेता किक्ची सुदीव इस फिल्म में नेगटिव रोल निभाते हुए नजर आएंगे दबंग 3 के बारे में अभी इतनी ही खबर सामने आई है और खबरों के लिए आप हमारे चैनल YF स्टूडियोस को सब्सक्राइब कीजिए थांक्यू